नमस्कार, शाला दर्पण पर नवीन जिलों अनुसार सभी स्कूलों के लिए अनिवार्य मैपिंग जो कैसे होगी इस वीडियो में चर्चा करेंगे। शाला दर्पण पर समस्त एंट्री कैसे होगी इस वीडियो में चर्चा करेंगे, लेकिन नए हैं तो चैनल को Subscribe जरूर से करिएगा। Rajasthan स्कूल शिक्षा परिषद के द्वारा एक मोस्ट अर्जेंट एक आदेश निकाला गया है जिसके विषय में लिखा गया है नवीन जिलों अनुसार शाला दर्पण पोर्टल पर विद्यालयों की मैपिंग के संबंध में। आगे लिखा गया है उपर्युक्त विषय अंतर्गत लेख है कि संदर्भित अधिसूचना के अनुसार राज्य में पचास जिलों का गठन किया जा चुका है। स्कूल शिक्षा विभाग के शाला दर्पण पोर्टल पर भी तदनुसार समस्त विद्यालयों के जिला, ब्लॉक, ग्राम पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम और वार्ड जो भी है मैप किए जाने हैं ताकि जिलेवार मॉनिटरिंग और रिपोर्ट्स प्राप्त करना संभव हो सके। इस संबंध में यूडाइस मास्टर डाटा अनुसार विद्यालय की मैपिंग का कार्य प्रक्रियाधीन है। इस डाटा की पुष्टि और कमियों की पूर्ति के लिए शाला दर्पण पोर्टल पर दो स्तर पर निम्नानुसार मॉड्यूल होंगे। पहला, विद्यालय लॉगिन पर जो विद्यालय टैब है उसमें S D P S P code होगा। उस मॉड्यूल में प्रथम भाग में विद्यालय को वर्तमान तैंतीस जिलों अनुसार तथा दूसरे भाग में पचास जिलों अनुसार परिवर्तित जो जिला है, ब्लॉक है, ग्राम पंचायत है, वो प्रदर्शित किए गए हैं। प्रत्येक विद्यालय के द्वारा अपना जो डाटा है उसको भली भांति जांचना है और उसके बाद में संशोधन अपेक्षित है तो संशोधन किया जाना है और उसके बाद में लॉक किया जाना है। अभी आपको शाला दर्पण पर दिखा दिया जाएगा किस तरह से लॉक करेंगे। वहीं दूसरा, जिला एम आई एस लॉगिन पर जिला एम आई एस के द्वारा भरा जाना है, ये स्कूलों के द्वारा नहीं होगा। तो साथ ही सभी को ध्यान रहे कि यह कार्य जिनके जिले बदले गए हैं उनको भी और जिनके जिले नहीं बदले गए उनको भी लॉक आवश्यक रूप से करना है। वहीं अंतिम बिंदु में लिखा गया है कि उक्त को प्राथमिकता में लेकर विद्यालय और जिला एम आई एस स्तर पर तत्काल करवाना सुनिश्चित करें। अब आपको शाला दर्पण पोर्टल पर लिए चलता हूं, जहां शाला दर्पण लॉगिन करने के बाद में जैसे ही आप शाला दर्पण लॉगिन करेंगे आपके सामने विद्यालय नाम से एक ऑप्शन दिखाया गया है। इस टैब पर आपको क्लिक करना होगा और इस विद्यालय टैब को जैसे क्लिक करेंगे सबसे पहला option S P P S P code UDISE mapping, यहाँ आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद में आपके सामने लिखा आएगा यह फॉर्म विद्यालय के संस्था प्रधान एच एम या प्रिंसिपल की उपस्थिति में भरा जाना है। शाला दर्पण पोर्टल पर विद्यालय की वर्तमान स्थिति, जिला, ब्लॉक, पंचायत और गांव आपके सामने दिखा देगा सभी। स्क्रॉल करने के बाद में आगे लिखा जाता है उपरोक्त विवरण देखें, नवीन जिले, ब्लॉक या गठन के पश्चात कोई परिवर्तन है तो निम्न प्रोग्राम के माध्यम से जहां बदलाव अपेक्षित हो वहां परिवर्तन कर सबमिट करें। यह कार्य ध्यानपूर्वक किया जाना है। किसी भी गलती के लिए शाला प्रधान को नोटिस दिया जा सकता है। अगर कोई परिवर्तन नहीं है तो सबमिट बटन द्वारा बिना किसी गतिविधि के सबमिट करें। और उसके बाद में आपको यहाँ अपना नवीन जिला, ब्लॉक, पंचायत और जो भी आपका गांव है वो भरना होगा और उसके बाद में सबमिट करना होगा। साथ ही नीचे लिखा जाएगा अगर आपके यूडाइस कोड में कोई परिवर्तन है तो नीचे उपलब्ध ऑप्शन द्वारा परिवर्तित यूडाइस कोड प्रविष्ट करें और आपको अपना नया यूडाइस कोड जो भी है वो यहाँ लगाना होगा। अगर कोई चेंज नहीं है तो सेम रखना है। उसके बाद में आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद में आपको लॉक करना होगा और लॉक करने के बाद में आप यहाँ से अपना जो भी नया जिला अपडेट कर चुके होंगे।